दोस्तों, अगर आप गांव में रहते हैं, आप कोई बिजनेस करना चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि हम गांव में रह के कुछ पैसे कमा लें कोई बिजनेस करके या के, तो उसके लिए मैं आप लोगों को बहुत अच्छी एक बिजनेस के बारे में बताने वाला हूं। और दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि इस बिजनेस के अंदर जो है आपको इन्वेस्टमेंट बिल्कुल नौ के बराबर करनी है। जी हाँ दोस्तों, जब भी बिजनेस का बात आता है तो कोई आदमी यही सोचता है कि हमको कोई मशीन लगाना होगा, कोई प्लांट लगाना होगा, उसके बाद से ही जो है हमारा बिजनेस शुरू होगा और हम कुछ पैसे कमा पाएंगे। लेकिन मैं यहाँ पे आप लोगों को बता दूं कि आज का जो वीडियो होने वाला है इसके अंदर ना ही मैं आप लोगों को किसी मशीन के बारे में बताऊंगा, ना ही किसी प्लांट के बारे में बताऊंगा और ना ही किसी दुकान के बारे में बताऊंगा। इसमें आपको ये सारी चीज़ें कुछ भी नहीं लगानी है, बस आपको जो है अपने गाँव से इस बिजनेस को आप शुरू कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके मुकाबले जो है शहर वाले इस बिजनेस का जो है मुकाबला भी नहीं कर सकते हैं और सोच कर भी यह बिजनेस नहीं कर सकते हैं। और आप गाँव में रह के इस बिजनेस को करके आप मोटे फायदे कमा सकते हो। दोस्तों, फायदे कैसे कमाओगे मैं आप लोगों को सारी बातें बताऊंगा, सारी जानकारी दूंगा। बस आप वीडियो को बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखना और मेरी बातों को जो है वो समझने की और सुनने की आप कोशिश करना। प्रधानमंत्री जो है वो श्री अन्न का जो है वो प्रचार कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, पूरे विश्व में जो है वो प्रधानमंत्री श्री अन्न का प्रचार कर रहे हैं। ये श्री अन्न जो है क्या होते हैं, पहले आपको ये जानना होगा कि श्री अन्न क्या होते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आप एक बार गूगल क्रोम पे जो है आप एक बार जाके प्रधानमंत्री श्री अन्न योजना के बारे में जब आप सर्च करोगे तो आपको इसकी सारी जानकारी मिल जाएगी। इसके अंतर्गत जो है कौन कौन से अन्न आते हैं, इसके अंतर्गत कौन कौन से अन्न आएंगे, पाँच छः अन्न जो है मुख्य रूप से आते हैं जिनकी खेती जो है हमारे यहाँ भी होती है, अलग अलग देशों में भी होती है, लेकिन इसकी खेती प्राचीन काल में हमारे देश में बहुत ज़्यादा होती थी। जी, जो, जो श्री अन्न जो है इसकी खेती जो है हमारे यहाँ प्राचीन काल में बड़े पैमाने पे होती थी और हमारे यहाँ के पूर्वज जो थे इसी अन्न का जो सेवन करते थे और बहुत लंबे समय तक जीवित रहते थे, उनको कोई बीमारी नहीं होती थी। लेकिन अभी के डेट में क्या हुआ है कि डायबिटीज़ और प्रेशर यानी कि नाना प्रकार की बहुत सारी ऐसी बीमारियां जो है वो लोगों में पूर्ण रूप से आ चुकी है। बहुत सारे लोगों को ये बीमारियां जो है वो परेशान कर रही है। आए दिन बहुत सारे लोग जो है इस बीमारियों के कारण मर भी रहे हैं। सरकार ने चिंतित होकर इस पे जब रिसर्च किया तो पता चला कि हम लोगों को अपने खाने में जो है श्री अन्न का जो है यूज करना होगा, यानी कि जो मोटे अन्न आते हैं जिसको मोटे अनाज बोला जाता है उनको हम लोगों को अपने खाने में सम्मिलित करना होगा, जिससे जो है हमारे शरीर को जो है वो रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है हमारे शरीर में बढ़ सके और हमारे शरीर में जो है कोई बीमारी न लगे। दोस्तों, आप सोच रहे हो कि ये बात जो है आप हमको क्यों बता रहे हैं, तो मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूं कि इसका यूज जो है, श्री अन्न का जो यूज है कहाँ होता है और क्यों हम लोगों को इसका बिजनेस करना चाहिए और कैसे आपको बिजनेस करना है, ये सारी जानकारी आपको हो। उससे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि श्री अन्न जो है होता क्या है और इसका यूज जो है हमें क्यों करना चाहिए। इस अनाज के नीचे जो है, अन्न के नीचे जो है उसका नाम लिखा है, जैसे बाजरा हो गया, ज्वार हो गया, बलटाउन हो गया, टाउन हो गया, इसके अंदर जो है वो सावा हो गया, यानी कि बहुत सारे अनाज है जो प्राचीन काल में हमारे हमारे यहाँ जो हमारे ज़मीन पे जो मुख्य रूप से होती थी, लेकिन बाद में लोगों ने जो है गेहूं और चावल का खेती करना शुरू कर दिया और इसका खेती धीरे धीरे लोगों ने छोड़ दिया। लेकिन फिर वापस से एक ऐसा समय आया कि जब जो है वो ये अनाज गेहूं और चावल खा के लोग जब बीमार पड़ने लगे तो फिर लोगों को जो है वो ध्यान में आया कि नहीं, हमारा जो पहले वाला जो अन्न था वही हमारे लिए सबसे अच्छा था, वही हम लोग हमारे शरीर के लिए जो है फ़ायदेमंद था। तो अभी में क्या हुआ है कि अभी जो है प्रधानमंत्री जो है इन्होंने श्री अन्न योजना का जो है वो निर्माण किया है, श्री अन्न योजना का शुरुआत किया है, जिसमें जो है किसानों को मुख्य रूप से बताया जा रहा है कि आपको मोटे अनाज का जो है खेती करना है। इस खेती को करने में जो है पानी बहुत ही कम लगता है और बहुत ही आसानी से ये खेती हो भी जाता है। तो इस पर जो कभी हम डीपली चर्चा विस्तार से करेंगे, अगर आपको ज़रूरत होगा आप वीडियो पर कमेंट कीजिएगा तो मैं इसके लिए एक डीपली वीडियो बना दूंगा। लेकिन अभी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि इसका जो है आपको बिजनेस कैसे करना है। अभी मैं आप लोगों को इसका बिजनेस के बारे में बताऊंगा कि जो लोग बिजनेस का माइंड कंसेप्ट बना लिए हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, वो लोग जो है इसको मतलब बिजनेस में कैसे कर सकते हैं और बिजनेस कैसे शुरू करके अपना जो है वो फ़ायदा कमा सकते हैं। तो दोस्तों आपको इसमें क्या करना है कि अभी भी जो है वो हमारे यहाँ हमारे देहात क्षेत्र में जो है इसका खेती लोग करते हैं, बेहद ही कम पैमाने पे करते हैं, लेकिन खेती सभी जगह जो है इसका होता है। तो आपको क्या करना है कि इस अनाज को जो है, इस अन्न को जो है आपको किसान से, देहात क्षेत्र से किसान से आपको खरीदना होगा। इसका अनाज के बाद छोड़ दो, पहले मैं इसकी अगर बात कर लूँ कि ये बिकता कैसे है, आप ये भी सोच सकते हैं कि ये खरीदेगा कौन। तो आप एक बार अमेज़न पे जाके आप एक बार सर्च करके चेक कर लीजिए या फिर गूगल पर चेक कर लीजिए, जो कहे बाजरे का आटा जो हो गया, ज्वार का आटा जो हो गया, कितने रुपए केजी है। अभी आपने पतंजलि का भी आटा देखा होगा कि जो तीन सौ रुपये के जी भी बिक रहा है। तो उसमें अलग अलग चीज़ें जो है मिलाई हुई हैं, तो अलग अलग चीज़ें मैं हम अभी जो है उसका बात नहीं करेंगे, हम केवल आपको जो है एक बाजरे का और बल्टाउन का बता दें। इसका आटा आप एक बार सर्च करिए, हमने सर्च करके देखा हुआ था, अमेज़न का मैं आप लोगों को यहाँ पे जो है डिस्प्ले पे दिखा रहा हूँ, ये आधा के जी का रेट है, यानी कि यह जो है आटा जो है सौ रुपये से लेकर के डेढ़ सौ रुपये के जी तक जो है इसका आटा जो है ऑनलाइन बिक रहा है। तो आपको जो है केवल अभी तैयार करने की ज़रूरत है, कैसे तैयार कीजिएगा, क्या करना है, मैं आप लोगों को सारी चीज़ें बता रहा हूँ, आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखिएगा। आपको क्या करना है कि किसान भाई लोग से जो है आपको ये सारे अनाज जो है बड़े पैमाने पे जितना अनाज आपको मिल सके सबको अच्छे तरीके से खरीद लेना है, अपने यहाँ भंडारण कर लेना है। खरीद के आप अपने यहाँ लाइए, उसको आप उसको अच्छे तरीके से साफ कर लीजिए, हो सके तो आप उसे पिसा के उसका आटा तैयार कर लीजिए। जब आप उसका आटा तैयार कर लेते हैं तो आप उसके एक केजी का और आधा केजी का जो है पैकेट आप बना करके आप उसको मार्केट में भी सेल कर सकते हैं। फिर इसका बात करते हैं प्राइस का, जो इसमें इन्वेस्टमेंट कैसे होगा, कितने में खरीदेंगे कितने में बेचेंगे। तो दोस्तों बेचना तो आपको पता है कि जो है सौ रुपये के जी से लेकर डेढ़ सौ रुपये के जी तक ये बिक रहा है, लेकिन फिर खरीदेंगे कैसे? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप देहात क्षेत्र से खरीदते हैं, किसान से खरीदते हैं, तो पंद्रह रुपये से लेकर बीस रुपये के जी तक जो है ये अनाज आप आसानी से खरीद सकते हैं। और खरीद के अगर आप चाहें तो इसको आप साफ सफाई करके आप इसका पैकेट बना सकते हैं। बिना आटा पीसे आप अनाज का पैकेट बनाकर भी मार्केट में सेल कर सकते हैं, लेकिन उसमें जो है आपका कम में जाएगा, पचास साठ रुपये के जी में आपका जाएगा।
वहीं आप उसका अगर आटा पिसा देते हैं, आटा पिसवा के अगर अच्छे तरीके से तैयार कर देते हैं, पैकेट पैक कर देते हैं, तो आपका जो है सौ रुपये से लेकर के डेढ़ सौ रुपये का जो है वो आपका केजी में जो है वो सेल हो जाएगा। यानी कि जो जो आपने अनाज पंद्रह रुपये किलो और बीस रुपये किलो आपने देहात से जो खरीदा था, उसको आपने पिसाने के बाद जो है आपने सौ रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये के जी जो है आप इसको मार्केट में सेल करते हैं। आप ये बात भी सोच रहे हैं कि हम इसको सेल कहाँ करेंगे, तो दोस्तों अगर आप इसको अगर तैयार कर लेते हैं, इसको सेल करने की बात आती है तो आप इसको जो जो भी बिग बाजार वाले हैं, मार्ट वाले हैं, आप उनसे कंटेक्ट करके इसको दे सकते हैं। शहरों में इसका डिमांड जो है काफ़ी बड़े पैमाने पर है। अभी जो है ऐसा बिजनेस ऐसा नहीं है कि कोई नहीं कर रहा है, लोग बहुत सारे इस बिजनेस को कर रहे हैं, लेकिन बहुत ही कम लोग इस बिजनेस को कर रहे हैं, बहुत कम लोग इसके बारे में अभी जानते हैं। बहुत ऐसे लोग हैं जो देहात से जो है अनाज को खरीद रहे हैं और शहरों में ले जाकर उन, उसको जो है बेच भी रहे हैं। तो आप क्या करिए कि आप खरीदिए, उसको पिसवाइए, पिसवा के उसके पैकेट पैक करिए। मन करे तो आप अपने ब्रांड का नाम भी उसको दे सकते हैं और दे करके जो है आप मार्ट वाले को, बिग बाजार वाले को जो है उन, उनको दे के पैकेट के हिसाब से आप उनसे पैसा ले सकते हैं। या फिर अगर आपको मन करे तो आप इसे तैयार करिए और पैकेट तैयार करके आप फ्लिपकार्ट पे और अमेजोन पे जो है आप अपनी दुकान खोलिए, रजिस्ट्रेशन कराइए और वहाँ पे जो है आप आराम से घर बैठे जो है आपका प्रोडक्ट जो है विदेशों तक सेल होगा। और इसका डिमांड जो है बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों। आप जब जब भी इसके बारे में अगर सर्च करोगे, एक बार आप गूगल करो, गूगल करके इसके बारे में आप जानो कि इसका आटा जो है कितना महंगा बिक रहा है, ये जो है इंसान के लिए कितनी दुर्लभ चीज़ है। बस आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको देहात क्षेत्र से खरीदना है, इसके आटे को तैयार कराना है, पैकेट में पैक करना है और पैक करके फिर मार्केट में सेल कर देना है। दोस्तों इसका पैकेट पैक करने का अगर मशीन की बात करें तो हज़ार से पंद्रह सौ रुपये का मशीन जो है आप आपको खरीदना पड़ेगा और उस मशीन से जो है आप पैकेट अपने घर पे अपने से पैक कर सकते हैं और पैक करके इसको आसानी से आप सेल भी कर सकते हैं। इसको सेल करने के लिए आपको कहीं जाना भी नहीं होगा। आप चाहें तो आप इसको ऑनलाइन भी सेल कर सकते हैं या फिर दो, दो चार अगर बिग बाजार वाले, मार्ट वाले से आपका अगर कंटेक्ट हो जाता है तो आपके पास जितना सारा आटा जो तैयार हुआ रहेगा, जितना पैकेट रहेगा, वो सारा का सारा एक ही जो है वो मार्ट वाले ले लेंगे आपसे। तो इसमें दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा जो है फ़ायदा होने वाला है। अगर आप पर डे, अगर मान के चलो पर डे आप दो क्विंटल भी, दो क्विंटल भी अनाज अगर खरीदते हैं, उसको तैयार करा के मार्केट में अगर दो क्विंटल भी अगर सेल कर देते हैं तो आप इससे अपना अंदाज़ा लगा लीजिए, आप जो है खरीदे हैं कितने रुपए क्विंटल जो है आप पंद्रह सौ से लेकर दो हज़ार रुपये क्विंटल आप खरीदेंगे। दो हज़ार क्विंटल आप मान के चलिए कि दो हज़ार रुपये क्विंटल आपने खरीदा, दो क्विंटल अगर आपने अनाज खरीदा तो चार हज़ार रुपये आपका जो है उसमें इन्वेस्टमेंट हुआ। फिर उसको आपने एक लेबर रखा, उसको तैयार कराया, तैयार करा के उसको पिसाया, तो यानी कि चार हज़ार पे जो है आप पाँच सौ रुपये ये सारी चीज़ें रख लीजिए, इसको तैयार कराना, पिसाना, ये सारी चीज़ें, या फिर एक हज़ार रुपये रख लीजिए आपका। फिर उसके बाद इसके अंदर अदर ट्रांसपोर्टेशन जो है आप इसमें जोड़ सकते हैं। ट्रांसपोर्टेशन आपका पाँच सौ रुपये मान के चलिए, बल्कि लगेगा नहीं।
दो क्विंटल माल लाने के लिए आपका पाँच सौ रुपये खर्चा नहीं लगेगा, आप अपने बाइक पर भी लेके आ सकते हैं, लेकिन मैं पाँच सौ रुपये मान के चलता हूँ। आप, आपका दो क्विंटल पर टोटल खर्च जो है आपका आ रहा है पचपन सौ रुपये, यानी कि आपने जो है इसमें पचपन सौ रुपये जो है आपने खर्च किया। और फिर आपने उसको जो है आप मार्केट में सेल कैसे कर रहे हो, सौ रुपये के जी से लेकर के डेढ़ सौ रुपये के जी तक जो है वो मार्केट में सेल हो रहा है। आप मान के चलो अगर डेढ़ सौ रुपये के जी आप मार्केट में सेल कर रहे हो, यानी कि आपका जो है पंद्रह हज़ार रुपये क्विंटल हुआ। जी हाँ मेरे भाई, जो आपने दो हज़ार रुपये क्विंटल खरीदा था वो आपको पंद्रह हज़ार रुपये क्विंटल जो है मार्केट में सेल हो रहा है। दो क्विंटल अगर आटा आप पर डे अगर सेल कर देते हो तो आपका जो है पर डे का कमीनी जो है तीस हज़ार रुपये होंगे। तो आप सोचिए दोस्तों कि आप पर डे अगर इस तरीके से बिजनेस करते हैं तो आप पर डे जो है पच्चीस से तीस हज़ार रुपये आप बहुत ही आसानी से आप कमा सकते हैं। इसके मुकाबले में कोई और बिजनेस आपको नहीं लग सकता। आपको घर बैठे जो है आपको बिजनेस करना है और इस बिजनेस को आप करके पर डे जो है पच्चीस से तीस हज़ार रुपये आप बहुत आसानी से इस बिजनेस से आप कमा सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा मेहनत करना होगा। मैं ये बात मानता हूं कि आप शुरू में इतना ज़्यादा अर्निंग नहीं कर सकते हो, लेकिन शुरू में अगर आप मान के चलो कि आप पचास के जी ही सेल कर सकते हो, तो अगर पचास के जी ही सेल करते हो, एक क्विंटल ही सेल करते हो, तो मुनाफा तो आपको हो रहा है, थोड़ा सा कम मुनाफा होगा, लेकिन जैसे जैसे आपका सेल बढ़ेगा, आपका मार्केट बढ़ेगा, उस हिसाब से आपका मुनाफा भी बढ़ते जाएगा और आपका मार्केट भी बड़ा हो जाएगा। तो बस आपको क्या करने की एक छोटी सी शुरुआत करने की ज़रूरत है, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास जितने पैसे हैं, अगर एक क्विंटल का पैसा नहीं है, आप पचास किलो ही खरीदो, पच्चीस के जी ही खरीदो, खरीदो उसको पैक करो, ले जाके किसी मार्केट में सेल कर दो, किसी मार्ट वाले को दे दो, किसी बिग बाजार वाले को दे दो, किसी सुपर मार्केट वाले को दे दो। ये जो है डिमांड शहरों में इसका बहुत ज़्यादा है। बस आपको देहात से खरीदना है, तैयारी कराना है और उसको सेल कर देना है। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इस तरीके का बिजनेस वाला वीडियो जो है हमेशा आपके चैनल पर जाते रहें, आप हमारे सारे वीडियोज़ को देखते रहें। हम मिलेंगे नए वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दीजिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।